Recalling of molecular biology topics by mind map series में आपका वेलकम है, ठीक है। उसके बाद जो ये है वो माइंड मैप की सीरीज़ नाइन है, कॉन्सेप्ट मैप की सीरीज़ नाइन है। और हमने पिछले टाइम बात की थी न्यूक्लियोसोम्स के बारे में, जो कि DNA Packaging का पार्ट वन था। DNA Packaging में अब पार्ट टू शुरू हो रहा है, जो, जो कि फोकस करेगा हिस्टोन्स की स्ट्रक्चर पे, ठीक है। ये फोकस करेगा हिस्टोन के स्ट्रक्चर पे, एक्चुअली हिस्टोन्स क्या हैं, क्या कैसे हैं, ठीक है, ये उनका वेट क्या है, क्या प्रॉपर्टी होती है, वो हम चेक करेंगे इसमें, ठीक है। तो हिस्टोन जनरली क्या है, प्रोटीन है, नेचर में क्या है, प्रोटीन है, ठीक है। और जनरली पाया जाता है किसमें, यू जनरली क्या पाया ही जाता है यूकैरियोटिक डीएनए में, ठीक है। तो हिस्टोन क्या है, वो प्रोटीन है और किससे एसोसिएटेड है, ये एसोसिएटेड है यूकैरियोटिक डीएनए से, ठीक है। इन पे चार्ज क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। ये क्या होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। क्यों पॉजिटिवली चार्ज होते हैं? ये पॉजिटिवली चार्ज इसलिए होते हैं कि क्योंकि इनमें जो पॉजिटिव अमाइनो एसिड का कंटेंट होता है वो बहुत हाई होता है, ठीक है। ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर परसेंट जो होता है इनका कंटेंट जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज अमाइनो एसिड से मिलके बना होता है। और जनरली ये जो twenty to twenty four percent of amino acid residues हैं वो जो है वो लाइसिन और आर्जिनिन है। क्या है, लाइसिनिन और लाइसिन और आर्जिनिन। तो लाइसिन और आर्जिनिन पे प्रेजेंट पॉजिटिव चार्ज जो है वो है रीज़न हिस्टोन के पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन होने का, ठीक है। तो हिस्टोन एक पॉजिटिव चार्ज स्मॉल प्रोटीन है जो कि यूकैरियोटिक डीएनए में पाया जाता है। पॉजिटिव चार्ज इसलिए है क्योंकि ये आ, इसमें अमाइनो एसिड होते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। जो 20 टू 24 परसेंट पोर्शन होता है इसका वो बना होता है लाइसिन और आर्जिनिन से, ठीक। अब एक बात करते हैं कि ये जो होता है स्पर्म्स, ये सारे सेल्स में पाया जाता है। हिस्टोन्स जो है वो सारे सेल के डीएनए में पाया जाता है एक्सेप्ट स्पर्म, ठीक है। स्पर्म में जो होता है वो हिस्टोन रिप्लेस हो जाता है, हिस्टोन रिप्लेस होता है दूसरे प्रोटीन से जिसको हम बोलते हैं प्रोटामाइंस, ठीक है। स्पर्म्स में जो हिस्टोन्स होते हैं वो रिप्लेस हो जाते हैं किससे, प्रोटामाइंस से रिप्लेस हो जाते हैं। तो अब यूकैरियोटिक हिस्टोन्स जो हैं यूकैरियोटिक डीएनए में वो होते हैं पांच तरह के, ठीक है। पांच तरह के पिछली बार के ही उसमें देखा था हमने, एच एच वन है, एच टू ए है, एच टू बी है, एच थ्री है और एच फोर है, ठीक है। तो पांच क्लासेस हैं प्रोटीन की। इसके अलावा जो कोर हिस्टोन होता है अब ये पांच में जो हैं वो चार हैं वो कोर हिस्टोन बनाते हैं और जो पांच पांचवा है वो लिंकर हिस्टोन बनाता है, ठीक है। तो जो कोर हिस्टोन है उसमें क्या है, H two A, H two B, H three and H four. जो एच वन है वो लिंकर हिस्टोन है, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। अब अगले अब स्लाइड में बात करते हैं कि हिस्टोन का ये दिखता कैसा है, ठीक है। तो ये जो न्यूक्लियोसोम होता है उसमें ये एच टू ए के दो सब यूनिट, एच टू बी के दो सब यूनिट, एच थ्री के दो सब यूनिट और एच फोर के दो सब यूनिट्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये हिस्टोन जो होते हैं ये कोवेलेंटली मॉडिफाई होते हैं, ठीक है, कोवेलेंटली मॉडिफाई होते हैं। इस कोवेलेंट मॉडिफिकेशन के बारे में हम अगले सीरीज में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हैं इनके कोवेलेंट मॉडिफिकेशन। इसके सराउंड में 1.67 जो है वो टर्न है डीएनए के फाइबर का, डीएनए का, ठीक है, डीएनए के स्ट्रैंड का 1.67 टाइम्स टर्न्स है, ठीक है। ये हो गया जो आउटसाइड कोर हिस्टोन जो डीएनए है उसको हम क्या बोलते हैं, लिंकर डीएनए। लिंकर डीएनए जो दो दो न्यूक्लियोसोम्स के बीच में होता है, ठीक है। और जो लिंकर से अटैच हिस्टोन होता है वो एच वन हिस्टोन होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, लिंकर हिस्टोन बोलते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें कि हिस्टोन प्रोटीन की मॉलिक्यूलर वेट की, पहले तो हमने देख लिया है कि अमाइनो एसिड का जो मैक्सिमम पोर्शन होता है वो लाइसिन और आर्जिनिन कंटेंट करते हैं, ठीक है। तो 20 टू 24% जो कंटेंट होता है लाइसिन और आर्जिनिन का होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें मॉलिक्यूलर वेट्स की, हिस्टोन के मॉलिक्यूलर वेट्स की, तो ये स्पीशीज टू स्पीशीज वेरी करेगा। ये जो है यहाँ पे प्रेजेंट वो बोवाइन हिस्टोन्स हैं, बोवाइन हिस्टोन्स हैं। और बोवाइन हिस्टोन्स में हम क्या देख रहे हैं कि बोवाइन हिस्टोन्स में एच वन जो है वो डॉल्टन में कितना इसका मॉलिक्यूलर वेट है, 21,130, ठीक है, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 21 किलो डॉल्टन, ठीक। ऐसे ही एच टू ए में कितना है, 13,960, मतलब ऑलमोस्ट 30 टू 40 किलो डाल्टन, ठीक। ऐसे ही H two B thirty to forty ये भी है, समझ सकते हैं, ठीक है, किलो डाल्टन। फिर एच थ्री जो है वो 15 किलो डाल्टन, ठीक है, और एच फोर जो है वो 11 किलो डाल्टन। तो ये हो गई बात मॉलिक्यूलर वेट्स की कि मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है H one, H two A, H two B, H three, H four का। आप देख पा रहे होंगे कि H two A, H two B, H three और एच फोर, इन सबसे ज़्यादा जो है मॉलिक्यूलर वेट जो है वो एच वन का है। एच वन का कितना है, 21 है। बाकी सबके मॉलिक्यूलर वेट के रेंज कितने हैं, 11 टू 15, लेकिन एच वन का क्या है, 21, ऑलमोस्ट 21 किलो डाल्टन है, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली हिस्टोन्स के बारे में। मिलते हैं DNA Packaging के सीरीज़ थ्री में, तब तक के लिए थैंक यू.